हेलो दोस्तो, गुड यूणिंग तु अल आफ यू, वेलकम तु माई यूटुब चैनल सिरीज जिसका नाम है फ्री एडवाइज भै अमेंत, तो आज के हमारे टॉपिक का नाम है वर्चुल ट्रेडिंग इन स्टॉक मारकेट, तो पिछली वीडियो में कुछ लोगों ने ड करती हैं और कोंजी एप यूज कर सकते हो, बेस्ट आप कोंजी है वर्चुल स्टॉक मारकेट ट्रेडिंग के लिए और जिसके दूरू आप बहुत अच्छे से बहुत इजिली आप अक्च्छे से शिख सकते हो उसके बारे में आपको बताने जा रहा हो, तो लेट्स गेट स्टार्टेट डोंट फोगेट तो वाच दिस वीडियो तिल दी एंड ओके दोस्तों जैसे कि मैंने बताया आपको कि या जम वर्चुल टेडिंग कहसे कर सकते हैं वो सिखने जा रहा है तो आप क्लिक करोगे मनी भाई की लिंक पर तो जैसे ही आप मनी भाई की लिंक पर क्लिक करोगे तो वो आपको दिखाएगा एक पॉप अप ने क्या लिखा हुआ है और यह आपको बता रहा है कि यह एक गेम है सिमुलेशन गेम है जिसमें आपको वर्चुल वन करोड रुपीज कैश आपकी पोर्फोई अकॉन में एड किया गया है और आपको आपकी जो इंट्राडे ट्रेडिंग लिमेट जो है वो भी एक करोड रुपे है इसका मतलब है जैसे कि आप एक करोड रुपे तक दिन में ट्रेडिंग कर सकते हो तो जैसे ही आप रेडी हो आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक कीजिए और यह आपको दिखाएगा चार ओप्शन स्टॉक्स, मुचल पंड, बॉंड और फिक्स दिपोजिट तो जैसे कि हम आज सीक रहे हैं स्टॉक कैसे बाइ करना और सेल करना है तो जो भी स्टॉक आप खरीबना चाते हो उसका नाम यहाँ पर आप टाइप कर सकते हो जैसे कि मैं टाइप करता हूँ यहाँ पे SBI है तो SBI के यहाँ पर बहुत सारे स्टॉक्स है तो एक्जामपल के लिए हम लोग लेले हैं SBI ATM तो यह एड कर देते हैं यहाँ तो जैसे आप एड करोगे तो यहाँ को यह आपको वैल्यू दिखाएगा उसका वाला कि कि कितना वैल्यू है एक शियर का तो एक शियर का वैल और यहाँ पर बाइक उप्शन चूज करो तो जैसे यहाँ बाइक उप्शन चूज करते हो तो यहाँ पर आपको यह छोड़ा सा फॉम फिल अप करना है उसमें पूछेगा आपको कितना कॉंटिटी पर्चेस करना है तो आप मेंशन कीजिए यहाँ पर दो तो जैसे यहां पर आपको दिखाएगा नीचे, investment amount आपका होगे 203.01, ठीक है, and then आपको यहां पर उसका price दिखाएगा, current price पे आपको लेना या limit लगाना है, तो limit अगर आप चूज करोगे, तो आपको एक limit set कर सकते हो, वो limit पे आप खरीच सकते हो, तो आप डेमो के लिए current price select करेगे, यहां पर आपको target दिया है, stop loss दिया है, तो आप एक target amount चूज कर सकते हो, और stop loss चूज कर सकते हो, तो आपके पास एक option दिया है उन्होंने, कि आप यह stop क्यों करना जाते हो, तो यहां पर आप अपना एक reason mention करना ना भूलिए, reason mention कर देगे, कि आपकी यह stop क्यों करना जाते ह तो यह एक demo है, इसके लिए मैं आप आप नाम लिख देता हूं इसका test ओके, तो हम लोग अभी यहाँ पर trade नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसके लिए आपको पहले यहाँ पर sign up करना होगा अगर आपका account नहीं है, तो आप यहाँ पर sign up कर लिजिए आपको तीन options दिएगा है, एक तो आप Facebook से भी sign up कर सकता है Google से कर सकता है, या तो email के तुरू कर सकता है तो यहाँ पर मैंने already sign up करके रखा है, तो मैं login करूँगा इतना existing email id, तो मेरी email id है, नाम दिखावे amit at gmail.com okay, तो यह personal email id है दोस्तों, अगर आपको कुछ queries है, तो आप मुझे email id पे भी message mail कर सकते हैं, तो अभी मुझे password याद नहीं है, तो इसके लिए मैं choose otp option choose करूँगा, तो जैसे मैंने option चूज किया है, तो यह मुझे मेरे email id पर भेज देगा, तो मेरी email id, email चला गया होगा, तो जैसे कि आप देख रहे हो, कि email id पर mail आ चुका है, मेरे otp का, तो मेरा otp है, यहाँ पर 3628, तो यहाँ पर हम डाल देंगे, क्या था दोस्तो, 3628, ओके, हैं login कर लोगे, तो फिलाल यह password हमें save नहीं करता हूँ, यह authenticate करेगा मेरा account, ओके, फिर मुझे welcome का message आ गया यहाँ पर, और यहाँ पर हम लोग trading की शुड़वात कर सकते हैं, तो यहाँ पर देख रहे हैं, दोस्तो, कि मेरा जो net worth है, वो है 1 crore रुपे, ओके, बैन, आपको अभी क्या करना था, दोस्तो, कि आप trading करना चाहते हो, तो आप you want to buy a stock, मतलब आपको stock purchase करना है, तो आप यहाँ पर stock कैसे purchase कर सकते हो, तो अभी आप दोस्तों चाहते हो, कि आप एक trade करो, तो आप एक transaction button पर जाना है, याना आपको यहाँ पर search करना है, कि आपको कुन सा order place करना है, तो अभी मैं यहाँ यहाँ पर SBI bond का एक add कर लीजी, उसका ज वो है आपका 11,100 रुपया, तो आप इसको buy कर लेजे, तो अभी खिलिए मैं यहाँ पर इसका दो quantity select कर रहा हूँ, दो quantity select करने के बाद में, यहाँ पर दीख रहा है कि आपका investment amount total कितना हो गया, 22,311 रुपया, और एक share का price है आपका 11,100 रुपया, ठीक है, तो जो भी investment amount है, आपको calculate होके वहाँ पर देखेगा, as per share, आप यहाँ पर एक reason देदीजिए, कि आप यह क्यों खरीबना चाते हो, तो मैं अभी testing कर रहा हूँ, इसके लिए मैं reason देदा हो, testing, तो जैसे ही आप यहाँ पर कुछ भी एक आप अपना reason दे सकते हो, then आप यहाँ पर please कर करोगे, तो आपको दिखाएगा, your order has been placed, you can check your spending orders here, तो यहाँ पर click कीजिए, here बटन पर, then आपको यह लिखे जाएगा, आपका status पर, तो जैसे आप देख रहे हो, कि मैंने यहाँ पर, अभी recently, SGI bonds के दो shares करी दे हुए है, जिसका amount है, 22,200 रुपया, इसके पहले भी मैंने क कुछ shares करी दे थे, तो उसका जो price है, SBI ETF के नाम से करीदा था, उसका price था 101 रुपया, तो अभी हमारा trade complete नहीं हुआ है, दोस्तों, तो जैसे कि आप देख रहे हो, यहाँ पर कि इसका status दिखा रहा है, वो है, pending status, तो जब भी pending status होता है, तो आपको एक option दिया जाता है, कि आप order को modify कर सकते हो, तो real market में ऐसा ही होता है, real trading app में ऐसा ही होता है, तो आपका status pending है, trade का, तो आप इसको modify कर सकते हो, तो modify का कर सकते हो, आप चाहते हो कि अभी मैं गलत trade कर दिया, और मुझे दो shares नहीं करीने चाहिए, तो आप यहाँ पर एक share डालके, यहाँ पर दन कर द आप पर आप कर देजिए, तो जिसे ही ok कर देजिए, तो आपका order फिर से place हो जाएगा, और आप यहाँ आपको लिख क्याएगा, एक stop contract, your order for SBA points has been modified successfully, तो likewise आप जा सकते हो, यहाँ पर order book में, और आपका order फिर से check कर सकते हो, कि उसका status क्या है, और आपका order अपडेट हुआ या नहीं, तो ठीके दोस्तों तो मुझे दिख रहा है अभी, कि मेरा order यहाँ पर अपडेट हो चुका है, only एक ही share यहाँ पर अभी मुझे दिख रहा है, मैंने दो बाई की देजिए चार्टिंग में और उसके बाद में मैंने एक share किया, ठीके दोस्तों तो यहाँ कि आप अभी मैंने order delete कर दिया, तो यहाँ पर मुझे मेरे previous trade दिखा रहे है, SBI ETF and Tata Steel, तो ऐसे यहाँ पर बहुत सारे options है दोस्तों, जिसके तुरू आप trading कर सकते हो, तो आपको अगर trading करना है तो आप transaction बटम पर जाएए, ओके दोस्तों, अगर आपको आपका portfolio देखना है, तो आ आपको दिखेगा कि आपके पास कितनी shares है, आपका net worth कितना है, आपके बस cash कितना available है, आपको ग्राव दिखाएगा यहाँ पर, आपको balance कितना है अभी, वो सब दिखाएगा, आपके cash कितना है, आपके बस account में, recent transactions होगे, सब कुछ दिखाएगा आपको, ठीके दोस्तों, और यहाँ पर देखिए, आप violet color में आपको दिख रहे है कि कौन से share के rate कितने है, तो जैसे कि यहाँ बजाज auto का दिखा रहा है, 274 रुपया, बजाज finance का दिखा रहा है, तो यह आपको एक real market के इसाफ़ से, जो companies को current market share price कितना है, वो आपको दिखाएगा, ऐसे देखना किकनलोगी का दिखा रहा है, 500 रुपया, तो ऐसे आपको real market price यहाँ पे आपको हर एक share का दिखाएगा, तो आप उसकी business पे आप decide कर सकते हो, बहुत सारी है, और आप से वैपनी टीबी यही है, जैसे कि यहाँ पे आपका transaction history आप दिख सकते हो, कि आपने कौन से share purchase किये थे, stocks में आके, यहाँ आपने कोई mutual fund purchase किये, mutual fund दिख सकते हो, उसके बाद में आपको यह order book दिखाएगा, यहाँ पे, तो order book में आपको दिखाएगा, कि आपने कुन से share purchase किये हो, है ना, तो यहाँ पे अभी I present मेरे पास, HPA, ETF, and then Tata still long, यह दो shares मुझे दिख रहे है, उसकी quantity द loss statement भी आप देख सकते हो, कि आप कितना profit में और कितना loss में हो, इसका मतलब है कि आपने लेट से आपने 10,000 के लगाये हैं, और 10,000 के उपर में आपको कितना profit हुआ या loss हुआ है, वो आपको यह tab में देख जाएगा, तो इतना easy दूआ है दोस्तो, आप बहुत कुछ सीख सक यह app के तुरूप बहुत easy हैं, और मैं चाहता हूँ आप यह app जरूर यूज की लिए बहुत easy लिए आप इससे trading करना सीख सकते हो, real market के scenario में, तो शुरुबात करने के लिए बहुत ही अच्छा है, दोस्तो आप जरूर इस app का नाम no down कर लिए, अगर आपके बास कोई भी questions ह तो आप मुझे comment कर सकते हो, मेरे comment box में, तो best of luck तुस्तो, I hope you will like this video and you will do more trading to this app, once you learn this, जैसे यह आप सीख जाते हो, तो आप real market में भी पैसा लगा सकते हो, okay तुस्तो, thank you, अगर आपके बास कोई questions है, तो आप मुझे comment की चिए, तो आप मुझे comment की चिए, तो आप मुझे comment क don't forget to subscribe my channel and share with your friends, groups everywhere, thank you all.